आज जो एक मरीज मुहम्मद नदीम के नाम से आया था उसका जो हैना फते दरवाजा है उसका अड्रेस और जो हैना वो दीर जादनी से उसकी तवेद कुछ नासास थी और उसको चिस्ट पेल था और उसको पसीने जा रहे थे और उसका मुमेंट ऐसा था कि पुरे हास्पिरिल बंद रहने की ओज़े से हमारी मेंटरेटी हास्पिटल को आया जहां पर हमारा ओपी बंद था ओपी बंद रहने से वो बिचारा बद मुश्किल से आके ओपी के हॉल में तुम है डिया मैं क्यामेरे में देखी कोई करेंगे हो कि सुचे तक परेशन में समझे और हाफ अन अवर एकस्पायर हो गया देड़ बजे आया पेशन्ट दो बचे एकस्पायर हो गया फिर हम इनको उतेला दिये वो इतनी देर में लोग जो पेशन कंडिशन में जो बाहर से आया जिस तरीखे से आया हुने चलते वह अने मगर उसको जो दौन चल रहा था और जो पसीने जा रहे थे और उसको बात करने नी आ रहा था चेस्ट पेन की वज़े से तो उनके फैमडी के लोग आने की वाद हम कंप्ली हिस्ट्री निकाले तो यह पता चला कि वह पेशन गए हार्ट पेशन था उनको बहले से ही थ और उनों कोई बाहर जाके दुबाई लंदन आ के जाके आए तो यही के लोग है और कोई जमाद में भी ने गए कोई कॉंटेक्ट में भी नहीं है उन्हों आटोचल आने वाले मामूली ए इंसान थे मगर वह विज़ाज उनकी खराब रहने के वज़े से दो महने से घर के बाहर नहीं दिख लेते हैं तो शायद मैं समझते हूं उनका हाट कॉंप्रोमाइज हो गया था और अब एमाई आया होंगा आने जबाद एकदम इंफर्क्टन आने से उन्हों जो ना एकदम बेचैन हो गये और इसकत जो खालत में आये हम उनको बराबर डाइग्नोस करने क लिए हमको चाहिए टाइम मगर हमको टाइम नहीं मिला सिफ अरां हाफ अनवर के अंदर हम उनको रिपोर्ट्स वंगा के बात्चीत करें तकि जुनों एकस्पाइड हो गये और पूरे लोगों को मैं ये तरफ से मैं इलताजा कर रही हूं के बगर मालूम करें कोई भी ऐसा अफ़ा मत पहलाई एए ऐसा हो गया कि हमारे हस्पिटल के पास काफी लोग जमा हो गए मैं अन्दाजा तो नहीं लगा सकती हम और इतने लोग जमा हो गए कि हम खुद परेशान हो गए कि किस तरीखे से इसको मैनेज करेंगे लो पिर हम सरकल स्प्रेक्टर गुराइन बज जिसकी वज़े से हम खुद परेशान होगे तो मैं समझते हूं कोई ना कोई इसको इन दम चड़ा से देखके इसको अफ़ा एक बनाके और वो लोग को तो है रियालेटी नहीं मालू ना वो दम चड़ा से देखके बलेवरी एक खासी की बोल रहे दम चड़ा बोल रहे क्य जिसकी बहुत है तो इसी हालत में हमारा उपी बद है सिर्फ हमारे कुछ डिलवरी केसिस को वह भी पेंस आ रहे हैं तो उनको अंदर ले रहे खा लिए इसी असना में यह विचारा वह भी सीजा नहीं आया उन्हें पते दर्वाजे से ढूंदे ढूंदे दर्वा खाने यह पर खुला रहता है मेडरेडी हास्पिटल है वलकि यहां पर आगया तो उस वज़े से ऐसा हुआ कि मैं सबसे कहना चाहरे हूं कि कोई करोना का पेशन नहीं था आप लोगता परेशामत हो जाहिए और घर जरूरी अफामत पिलाई है क्योंकि आप इसका खुलासा पूरा आ आपको सुना रही हूं अगर पी कुछ भी आप रहा तो मेरे से नंबर फोन करके आप इतला ले सकते हैं मालूमात हासिल कर सकते हैं मगर प्लीज घर जोरी पहले गरीब लोग जो बाहर मेहनत करके काम करके कमा के खाने वाले हैं वो पहले ये परिशानी में है कि उनका हो के मर जाएंगे तर्मीज आप कुछ भी रहा तो मेरे से कॉल कर सकते हैं मालूमात कर सकते हैं मेरा नंबर है आप 9160186681 थैंक यू